तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए लेटेस्ट और धमाकेदार वीडियो में। और आज का ये जो वीडियो है ना, मैं इंस्टेंटली अपलोड की हूँ क्योंकि आप लोगों का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि हम लोग का एग्ज़ाम है और हमें तशरीह करने नहीं आता है, एग्ज़ाम से पहले शेर की तशरीह करना बता दीजिए। बहुत ज़्यादा आप लोग कमेंट कर रहे थे, तो फाइनली आप लोग का इंतज़ार हुआ ख़त्म। आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को शेर की तशरीह करना बताऊँगी जो कि इंपॉर्टेंट है। कैसे शेर की तशरीह किया जाता है, चाहे वो शेर किसी गज़ल का हो, नज़्म का हो यानी कि कविता का हो, या फिर मरसिया का हो, मसनवी का हो, मतलब किसी भी सिन्फ़ का शेर क्यों ना हो, आप आसानी से तशरीह कर सकते हैं। कैसे स्टार्टिंग किया जाता है, एंड कैसे किया जाता है, कैसे आप लोग शेर की तशरीह करेंगे कि एग्जामिनर जो है कॉपी चेक करने वाला आप लोगों को फुल मार्क्स दे दे। इन सभी टॉपिक के ऊपर आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ, यानी कि तशरीह से रिलेटेड सारा डाउट आज के इस वीडियो में 100% आउट हो जाने वाला है। ठीक है, तो चलिए बिना देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बहुत ही कम समय में शेर की तशरीह करना सीख लेते हैं। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। और वीडियो को शेयर नहीं किए हैं तो अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके दबा कर शेयर कर दीजिए। और वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना है, फटाफट लाइक कीजिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हम लोग समझने वाले हैं। पूरा अंत तक बिना स्किप किए आप लोगों को देखना है और हर एक पॉइंट को अच्छे से समझना है। जब आप लोग अच्छे से समझ लेंगे, आसानी से आप लोग शेर की तशरीह कर पाएंगे और आप लोग को फुल मार्क्स मिल जाएगा। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर बोर्ड पर मैं एक शेर लिख दी हूँ। देखिए लिखा हुआ है कि फ़साना गम का कोई गमगुसार हो तो कहें, कहानी दिल की कोई दिल फ़गार हो तो कहें। ये आप लोगों का शेर है और इसी की तशरीह करना है मान लीजिए, तो आप लोग कैसे करेंगे। शेर में लिखने वाला जो शायर है, जो भी बात बताने की कोशिश किया है उसी को उजागर कर देना। जैसे कि ये शेर है, इस शेर में शायर क्या कहना चाहता है, क्या बताने की कोशिश किया है, इसी बात को आप लोग को व्याख्या कर देना है, विस्तार से लिख देना है। इसी विस्तार से लिखने को ही कहते हैं हम लोग तशरीह करना, मतलब व्याख्या कर देना। तशरीह को हिंदी में क्या कहा जाता है, व्याख्या करना, एक्सप्लेन कर देना। ठीक है, कि आखिर शायर क्या बताने की कोशिश किया है इस शेर में। जैसे कि और एग्जांपल लेकर मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश करूं, अगर मैं आप लोगों को बोल दूं एज ए एग्जांपल कि मैंने दो संख्या लिया, सबसे पहले उन दोनों को जोड़ा, फिर घटाया, फिर दोनों को मैंने गुणा किया, गुणनफल मिलने के बाद फिर मैंने भागा किया, भागफल मिला, फिर मैंने जोड़ा, फिर घटाया, फिर गुणा किया, फिर जो गुणनफल मिला मैंने भागफल। आप बोलेंगे कि आप मैम आप ये क्या कर रही हैं, रुक जाइए, थोड़ा विस्तार से बताइए आखिर, मतलब धीरे धीरे आप सबसे पहले क्या किए बताइए। तो मैं बोलूँगी कि सबसे पहले मैंने दो संख्या लिया, फिर उसको जोड़ा और फिर उन दोनों को घटाया भी, और जो भी हमें संख्या मिला फिर दोनों को गुणा कर दिया, फिर जो गुणनफल हमें मिला उसे भागफल। तो ये मैं आप लोगों को विस्तार से बताने लगी व्याख्या करके। तो जो मैं आप लोगों को विस्तार से बताने लगी ना, इसी को कहते हैं हम लोग तशरीह करना। उसी तरह यहाँ पर शेर होता है, कोई भी आप लोगों का एक शेर दे देगा, चाहे वो शेर गज़ल का हो या फिर चाहे वो शेर नज़्म यानी कि कविता का हो, चाहे वो शेर मरसिया का हो, किसी भी सिन्फ़ का एक शेर दे सकता है और बोलेगा कि इस sher ki Tashreeh कीजिए, यानी कि इस शेर में लिखने वाला, इस शेर को लिखने वाला जो शायर है, इस शेर में क्या बताने की कोशिश किया है, वो क्या कहने की कोशिश किया है, यही आप लोगों को लिख देना है। उसी को क्या कहते हैं, तशरीह करना। अब इस तरह आप लोगों के एग्जाम में एक sher ki Tashreeh करने के लिए नहीं बोलता है, 2-3 देता है। जैसे कि मान लीजिए क्वेश्चन नंबर 4 हो गया, क्वेश्चन नंबर 4 में लिखा रहेगा कि दर्ज ज़ैल में से किसी दो अशार की तशरीह करें और नीचे 4-5 दिया रहेगा शेर और उसमें से किसी दो की तशरीह करना होगा आप लोगों को। तो क्वेश्चन को आप लोगों को ध्यान से पढ़ लेना है। अगर दो शेर की तशरीह करने के लिए बोले तो नीचे जो 4-5 दिया रहेगा उसमें से दो शेर की तशरीह कर देना है। अगर क्वेश्चन है कि दर्ज ज़ैल में से किसी 3 अशार की तशरीह करें तो अब आप लोगों को तीन शेर की तशरीह करना होगा, नीचे 4-5 ठो दिया रहेगा उसी में से किसी 3 शेर की तशरीह कर देना है। तो ध्यान रहे, अगर 2 पूछे तो 2 शेर की तशरीह, अगर 3 पूछे तो 3 शेर की तशरीह करना होगा आप लोगों को। क्वेश्चन आप लोग ध्यान से पढ़ लीजिएगा। अब आप लोग शेर की तशरीह करना स्टार्ट कैसे करेंगे, आप लोग का स्टार्टिंग अच्छा होना चाहिए, लेकिन स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को ये पता रहना चाहिए कि जो शेर दिया गया है वो शेर कौन से चैप्टर से लिया गया है, कौन से चैप्टर से उठाया गया है और उस चैप्टर के राइटर कौन है, ये आप लोगों को पता रहना चाहिए। और अगर आप लोगों को नहीं पता है तो फिर आप लोग कैसे तशरीह करेंगे ये भी मैं आप लोगों को बताती हूँ। अगर नहीं पता है, मान लीजिए ये शेर कौन, फसाना गम का कोई गमगुसार हो तो कहें, कहानी दिल की कोई दिल फगार हो तो कहें, ये आप लोगों को ये जो शेर है ये नहीं पता है कि कौन से चैप्टर से उठाया गया है और उसके राइटर कौन है, नहीं पता है, तो भी आप लोग तशरीह कर सकते हैं। इसका भी तरीका है, इसका भी जुगाड़ है मेरे पास। चलिए हर एक समझाती हूँ। मान लीजिए अगर आप लोगों को पता है कि ये शेर जो है ना किस चैप्टर से उठाया गया है और इसके राइटर कौन है, तो आप लोग स्टार्टिंग इस तरह से करेंगे कि पेश नज़र शेर निसाब में शामिल हसन नईम की गज़ल से माखूज़ है। ये जो शेर है जिसके द्वारा लिखा गया है उसका नाम, राइटर का नाम यहाँ पर रहेगा और उसके बाद से ये गज़ल है कि नज़्म है यहाँ पर रहेगा। स्टार्टिंग आप लोगों का इसी तरह रहना चाहिए, पेश नज़र शेर, यानी कि ये जो शेर है पेश नज़र शेर निसाब में शामिल, यानी कि हम लोग के सिलेबस में बुक में शामिल जो हसन नईम की गज़ल है उससे माखूज़ है, यानी कि उससे लिया गया है, हसन नईम की गज़ल से लिया गया है। तो अगर आप लोग को राइटर का नाम पता है और पता है कि कौन से चैप्टर से उठाया गया है, तो स्टार्टिंग आप लोग का इसी तरह होना चाहिए कि पेश नज़र शेर निसाब में शामिल हसन नईम की गज़ल से माखूज़ है। अब बात आती है कि अगर आप लोग को नहीं पता है कि शेर कौन से चैप्टर से उठाया गया है और उसके राइटर कौन है, ये नहीं पता है आप लोगों को, तो अब आप लोग कैसे तशरीह करेंगे, तो इसका भी जुगाड़ देखिए लिख दी हूँ। स्टार्टिंग कैसे करना है, पेश नज़र शेर अल्फाज की तरतीब के लिहाज से बहुत ही खूबसूरत शेर है। इसी तरह आप लोग को स्टार्टिंग करना है। अगर आप लोगों को नहीं पता है कि शेर के राइटर कौन है और ये कौन से चैप्टर से लिया गया है, तो स्टार्टिंग आप लोगों का कैसा होना चाहिए, पेश नज़र शेर अल्फाज की तरतीब के लिहाज से बहुत ही खूबसूरत शेर है। ये आप लोग स्टार्टिंग याद कर लीजिए, स्टार्टिंग इसी तरह से कीजिएगा क्योंकि स्टार्टिंग और एंड ही देखा जाता है एग्जामिनर के द्वारा। तो ये दो कंडीशन आप लोगों को समझ में आ गई। अगर आप लोग को पता है कि शेर कौन से चैप्टर से उठाया गया है और उसके राइटर कौन है, तो स्टार्टिंग आप लोग का ऐसा होना चाहिए, याद कर लीजिए, पेश नज़र शेर निसाब में शामिल, उस चैप्टर मतलब इस शेर के राइटर कौन है और ये शेर कौन से चैप्टर से लिया गया है, गज़ल है कि नज़्म है, वो लिख दो और से माखूज़ है। ठीक है, पेश नज़र शेर निसाब में शामिल हसन नईम की गज़ल से माखूज़ है, जैसा कि मैं लिख दी हूँ। स्टार्टिंग आप लोग का इसी तरह होना चाहिए। दूसरा कंडीशन ये है कि अगर आप लोग को नहीं पता है कि शेर कौन से चैप्टर से लिया गया है या फिर उसके राइटर कौन है, तो ये वाला लिखना है। स्टार्टिंग आप लोग का इस तरह होना चाहिए, याद कर लीजिए इसको भी। पेश नज़र शेर अल्फाज की तरतीब के लिहाज से बहुत ही खूबसूरत शेर है, ये आप लोग का स्टार्टिंग रहना चाहिए, ठीक है। ये स्टार्टिंग कर दिया आप लोग इस तरह। अब आप लोग को आगे क्या लिखना है मैं आप लोगों को बताती हूँ। शेर को पढ़िए, 2-3 बार पढ़िए। फसाना गम का कोई गमगुसार हो तो कहे, कहानी दिल की कोई दिल फगार हो तो कहे। 2-3 बार पढ़ेंगे ना तो आप लोग को खुद समझ में आएगा कि आखिर इस शेर में क्या बताने की कोशिश की गई है। देखिए, अब ज़रूरी नहीं कि यही वाला शेर आप लोग के एग्जाम में पूछेगा, कोई भी शेर पूछ सकता है। ये एज एग्जांपल लेकर मैं आप लोग को समझाने की कोशिश कर रही हूँ। तो जो भी sher ki Tashreeh करने के लिए बोले तो उस शेर को 2-3 बार पढ़ना है। इस तरह आप लोग को पता चलेगा कि उस शेर में शायर क्या कहना चाहता है, क्या बताने की कोशिश किया। इस तरह आप लोगों को 2-3 बार पढ़ेंगे ना तो थोड़ा अंदाज़ा मिलेगा। इसको पढ़ेंगे 2-3 बार। फसाना गम का कोई गमगुसार हो तो कहे, कहानी दिल की कोई दिल फगार हो तो कहे। यानी कि इससे पता क्या चल रहा है, इससे पता चल रहा है कि फसाना गम यानी कि गम का फसाना, गम यानी कि दर्द की कहानी किसको सुनाऊं। इस शेर में शायर यही कहना चाहते हैं कि अपनी दर्द की कहानी मैं किसको सुनाऊं, इस दुनिया में कोई गमगुसार हो तो कहे, यानी कि मेरे दर्द को, मेरे गम को कोई समझने वाला, कोई सुनने वाला हो तो कहे ना। कहानी दिल की कोई दिल फगार हो तो कहे, यानी कि दिल की कहानी कोई दिल फगार हो तो कहे, यानी कि मैं अपनी दिल की कहानी उसी से कहूँ जो मेरी तरह ज़ख्मी दिल वाला हो, दिल फगार हो, यानी कि जो मेरी तरह ज़ख्मी दिल वाला हो, मेरे कंडीशन, मेरी परिस्थितियों से होकर गुजर चुका हो, उसी से मैं कहूँ, क्योंकि वो मेरी दिल की कहानी, मेरी गम की कहानी को सुनेगा, समझेगा। लेकिन इस दुनिया में कोई दिल फगार नहीं है, यानी कि कोई मेरी तरह ज़ख्मी दिल वाला नहीं है कि मैं उससे जाकर कहूँ। बस यही बात जो है ना शायर इस शेर में कहना चाहते हैं और लोगों को बताने की कोशिश की है। बस इसी बात को आप लोग को क्या करना है, लफ्ज़ों को सजाकर लिख देना है, जैसा कि मैं यहाँ पर लिख दी हूँ। अब आप लोग देखिए, स्टार्टिंग इस तरह से करें या फिर इस तरह से करें, दोनों तरह से स्टार्टिंग कर सकते हैं। उसके बाद से इस शेर में जो भी शेर आपके सामने रहेगा उस शेर में शायर जो भी बात बताने की कोशिश की है उसके बाद से आप लोगों को लिखते चले जाना है लफ्ज़ों को सजाकर। जैसे कि मान लीजिए आप लोग स्टार्टिंग ऐसे की है कि पेश नज़र शेर निसाब में शामिल हसन नईम की गज़ल से माख़ूज़ है। अब यहीं से आप लोगों को तशरीह करना स्टार्ट कर देना है। इस शेर में जो भी शायर बताने की कोशिश की है यहीं से आप लोग को लिखना स्टार्ट कर देना है। यानी कि ये वाला जो मैं ब्लू कलर के मार्कर से लिखी हूँ ना, ये सब उठाकर यहाँ पर ला दीजिए। अगर आप लोग स्टार्टिंग ऐसा कर रहे हैं तो यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख दीजिए और यहीं से, ये नहीं कि मैं यहाँ पर एक लाइन लिख दी और फिर उसके नीचे से जिस तरह मैं लिखी हूँ उसी तरह आप लोग लिखना स्टार्ट करेंगे, नहीं, यहाँ से लेकर यहाँ तक लिख दिए और फिर यहीं से आप लोगों को ये वाला बात जो है ना तशरीह करना यहीं से स्टार्ट कर देना है, ठीक है। नीचे नहीं जाना है, एक लाइन नीचे नहीं जाना है, यहीं से जहाँ से आप लोग स्टार्टिंग किए यहाँ पर आकर ख़त्म हो गया ना ये वाला लाइन, बस यहीं से आप लोगों को तशरीह करना स्टार्ट करना है। यानी कि ये जो मैं ब्लू कलर वाला मार्कर से लिखी हूँ इसको यहाँ पर लाकर यहीं से लिखना स्टार्ट कीजिए कि इस शेर में शायर अपनी जज्बात यहाँ से, ठीक है। या फिर अगर आप लोग स्टार्टिंग ऐसे करते हैं तो पेश नज़र शेर अल्फाज की तरतीब के लिहाज से बहुत ही खूबसूरत शेर है और यहीं से आप लोगों को लिखना स्टार्ट करना है। ये नहीं कि यहाँ पर लिख दी हूँ जिस तरह और उसके नीचे से यहाँ आप लोग तशरीह करना स्टार्ट करें, ऐसा नहीं करना है। यहाँ से आप लोग लिखना स्टार्ट करेंगे, यहाँ पर आकर बात खत्म हो गया ना, तो यहीं से आप sher ki Tashreeh, इस शेर में जो भी शायर बताने की कोशिश किया यहीं से आप लोग को लिखना स्टार्ट करना है। ये तो मैं आप लोग को समझाने के लिए लिखी हूँ नीचे कि अगर आप लोग इस तरह लिखना चाहें तो इस तरह भी लिख सकते हैं, इस तरह लिखना चाहें तो इस तरह भी स्टार्टिंग कर सकते हैं। उसके बाद से जो शेर की तशरीह लफ्ज़ों को सजा कर लिखना है, ठीक इसके तुरंत बाद लिखना है, इसके तुरंत बाद लिखना है, चाहे आप लोग स्टार्टिंग इस तरह से करें या फिर इस तरह से करें। अब देखिए इस शेर में जो भी शायर बताने की कोशिश किया है उसको कितने अच्छे तरीके से मैं लफ्ज़ों को सजा कर यहाँ पर लिख दी हूँ। ज़रा पढ़ कर देखते हैं हम लोग। देखिए लिखी हूँ मैं कि इस शेर में शायर अपनी जज्बात और एहसास को बहुत ही खूबसूरती से अल्फाज के ज़रिए ज़ाहिर कर दिया है। देखिए कितना आसान, कितना खूबसूरत लफ्ज़ों का यूज़ किया गया है यहाँ पर, ज़्यादा टफ, ज़्यादा कठिन शब्दों का भी यूज़ नहीं की हूँ मैं। इस शेर में शायर अपनी जज्बात और एहसास को बहुत ही खूबसूरती से अल्फाज के ज़रिए ज़ाहिर कर दिया है। देखिए कितना आसान, कितना सिंपल लफ्ज़ों का यूज़ करके और कितनी खूबसूरत तरीके से मैं यहाँ पर लिख दी हूँ। ठीक है, उसके बाद से देखिए आगे क्या है। चुनांचा शायर गमों से घबरा कर यह कहने पर मजबूर हो जाते हैं कि अपने गम की कहानी किन किन लोगों के सामने बयान करता फिरूं, मेरे गम की कहानी, इस कहानी, हाँ रुक जाइए, यहाँ पर रहेगा बयान करता फिरूँ मेरे गम की इस कहानी को, हाँ ठीक है, ठीक लिखा है, मेरे गम की इस कहानी को यहाँ कौन सुनने वाला है, क्योंकि कोई ज़ख्मी दिल ही मेरी कहानी को सुन सकता है। शायर इस शेर के हवाले से अपनी ज़ात के अंदर छुपी हुई मायूसी को अल्फाज के जामा में पेश किया है। देखिए कितने अच्छे तरीके से मैं तशरीह कर दी हूँ। इससे भी लंबा हो सकता था, इससे भी लंबा चौड़ा मैं लिख सकती थी, लेकिन मैं आप लोग को समझाने के लिए शॉर्टकट में ही लिखी हूँ। आप चाहे तो इससे भी लंबा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप लोगों का पूरा बात समझ में आ जाना चाहिए। इस शेर में शायर जो भी बातें बताने की कोशिश किया है वो आप लोगों को अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर लिख देना है। जैसे कि देखिए कितने खूबसूरत लफ्ज़ों का यूज़ किया गया है और लफ्ज़ों को सजा कर लिखा गया है, जो कि कितना अच्छा लग रहा है पढ़ने में भी और देखने में भी। तो इस तरह आप लोगों को करना है। कम शब्दों का अगर आप लोग यूज़ करते हैं, कम लफ्ज़ों का, लेकिन बात को मुकम्मल कर देते हैं। इस शेर में जो भी शायर बताने की कोशिश किया है उसको अच्छे तरीके से बयान कर देते हैं तो आप लोग को फुल मार्क्स मिल जाने वाला है। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। एंड आप लोगों को उसी तरह करना है। देखिए जहाँ पर आप लोग की बात जाकर ख़त्म हो जाती है वही है एंड। इसमें याद रखने वाली बात ही नहीं है, ज़रूरत ही नहीं याद रखना कि हाँ इसी तरह एंड करेंगे। जहाँ पर आप लोग की बात जाकर ख़त्म हो गई वही है आप लोग का एंड, वहीं पर आप लोग का तशरीह समाप्त हो जाता है। तो एंड आप लोग जहाँ पर आप लोग की बात जाकर ख़त्म हो जाती है बस ख़त्म, वहीं पर एंड कर दीजिए। ठीक है, तो I hope आप लोग को हर एक चीज़ समझ में आ गया होगा। अगर स्टार्टिंग कैसे करना है, चैप्टर राइटर का नाम याद है तो स्टार्टिंग इस तरह से, अगर नहीं याद है तो स्टार्टिंग इस तरह से। फिर आप लोग को 2-3 बार शेर को पढ़ना है, इससे आप लोगों को अंदाज़ा मिल जाएगा कि आखिर इस शेर में शायर क्या बताने की कोशिश किया। थोड़ी सी भी हिंट मिलती है तो आप लोग उसको खींच तान कर लंबा चौड़ा लफ्ज़ों को सजा कर लिख सकते हैं। और लिखना आप लोग को यहीं से, अगर स्टार्टिंग आप लोग इस तरह से करते हैं तो तशरीह यानी कि इस शेर में जो भी शायर बताने की कोशिश किया है उसको लिखने की शुरुआत यहीं से करना है, ना कि उसके एक लाइन नीचे चले जाए। ये तो मैं समझाने के लिए आप लोग को लिखी थी। अगर आप लोग का स्टार्टिंग इस तरह से है तो यहाँ तक लिख देने के बाद आप लोग को जो भी शायर बताने की कोशिश किया इस शेर में वो यहीं से लिखना स्टार्ट कर देना है, तशरीह करना यहीं से स्टार्ट कर देना है, एक लाइन नीचे नहीं जाना है। ये मैं आप लोग को समझाने के लिए लिखी थी। I hope आप लोग को हर एक पॉइंट समझ में आ गया होगा।
अब आप लोग आसानी से इस तरह तशरीह कर पाएंगे। चाहिए आप लोग एग्ज़ाम दीजिए बहुत ही अच्छे तरीके से। I hope आप लोग का एग्ज़ाम बहुत ही ज़बरदस्त जाएगा। मैं गॉड से प्रे भी करूँगी। अच्छे से तशरीह कीजिएगा और सारे क्वेश्चन को बना कर आइएगा, एक भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। और हाँ, अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किए हैं तो फटाफट शेयर कर दे अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके दबा कर शेयर कीजिए। और उसके बाद से वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दे, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन अब तक सबसे पहले पहुँचेगा। लाइव क्लास से याद आया कि सोमवार के दिन आप लोगों का 10th class के उर्दू का एग्ज़ाम है। उर्दू का एग्ज़ाम, उर्दू सब्जेक्ट का एग्ज़ाम सोमवार के दिन है। हालांकि जिस तरह से जिस दिन आप लोग का जिस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम दे रहा है उसके एक दिन पहले उसी सब्जेक्ट का शाम 6 बजे लाइव करवाया जा रहा है। तो सोमवार के दिन आप लोग के उर्दू सब्जेक्ट का एग्ज़ाम है, तो उसके एक दिन पहले यानी कि रविवार संडे के दिन शाम 6 बजे मेरे द्वारा लाइव करवाया जाएगा। उस लाइव क्लास को अटेंड करना आप लोगों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। किसी भी परिस्थिति में उस लाइव क्लास में जुड़ जाना है आप लोगों को। उस दिन भले ही दही चीनी खाना भूल जाइएगा, सारा काम भूल जाइएगा, लेकिन लाइव क्लास अटेंड करना नहीं भूलना है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं करवाऊंगी। और आप लोगों को पता होना चाहिए कि जितना भी क्वेश्चन मैं आप लोगों को करवाती हूँ वो मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। उसी क्वेश्चन में से आप लोगों के बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। तो ये ध्यान में रखते हुए आप लोगों को लाइव क्लास अटेंड करना है और जितना भी क्वेश्चन मैं कराऊंगी अंत तक बने रहना है और सारे क्वेश्चन पर आप लोग का कमांड होना चाहिए, ताकि आप लोग अगले दिन जाए एग्जाम देने के लिए तो आप लोग एक भी क्वेश्चन छोड़ कर ना आए, सारे क्वेश्चन को एकदम धड़ाधड़ और एकदम सही सही बना कर आए। ठीक है, तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर अब समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।